Hello students, welcome back on my channel power of knowledge. हम लोग पढ़ रहे थे बिजनेस स्टडीज़ का first chapter nature and the significance of management class twelfth का। ये लास्ट टॉपिक है, तो आज हम पढ़ेंगे कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन क्या होता है पहले देख लेते हैं। Coordination is the process by which activities of different department are synchronized to ensure unity of action. Coordination क्या एक प्रोसेस है। जैसे मैनेजमेंट हम लोगों ने पढ़ा था, मैनेजमेंट क्या है, एक प्रोसेस है, वैसे ही कोऑर्डिनेशन भी एक प्रोसेस होता है। इससे क्या होता है, बाय विच एक्टिविटीज़ जो होती है डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होती है उसमें अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, हम लोगों ने पढ़े थे। तो अलग अलग डिपार्टमेंट्स में अलग अलग काम होते हैं, जैसे कि परचेज डिपार्टमेंट है, सेल्स डिपार्टमेंट है, एडवर्टाइजिंग डिपार्टमेंट है, मार्केटिंग डिपार्टमेंट है। तो अलग अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग काम होते हैं। तो कोऑर्डिनेशन क्या करता है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स में जो अलग अलग एक्टिविटीज़ होती हैं, सारी एक्टिविटीज़ को आपस में कोऑर्डिनेट करने का काम करता है। यानी कि जितने भी डिपार्टमेंट अलग अलग अपने काम कर रहे हैं, किसी पे डिपेंड नहीं है, इंडिपेंडेंटली काम कर रहे हैं, तो उनके सारे एक्टिविटीज़ को आपस में जोड़ता है, इंश्योर करता है यूनिटी ऑफ एक्शंस। उनके काम में यूनिटी होनी चाहिए, एकता होनी चाहिए। सारे डिपार्टमेंट्स की एक्टिविटी को सिंक्रोनाइज्ड करता है। सिंक्रोनाइज्ड मीन्स आपस में जोड़ता है, इंश्योर करता है यूनिटी ऑफ एक्शंस। जो काम कर रहे हैं उसमें एकता होनी चाहिए, मिलकर सब काम करें, है ना। सारे डिपार्टमेंट जितने भी हैं वो कहीं ना कहीं आपस में एक दूसरे को कोऑपरेट करते रहें, कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है, ठीक है। अब हम पढ़ लेते हैं nature and the nature और करेक्टरिस्टिक्स या फीचर्स ऑफ कोऑर्डिनेशन। एक ही बात है, नेचर पूछे या करेक्टरिस्टिक्स कहे या फीचर्स कहे कोऑर्डिनेशन का, इनका सब एक ही मतलब है। तो पॉइंट वाइज यहाँ पे हम समझ लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट है coordination integrates group activity. Coordinates क्या करता है, इंटीग्रेट्स करता है group, group efforts by unifying diverse interest and giving a common focus to group efforts. Coordination का क्या काम होता है कि ये आपस में इंटीग्रेट्स करता है ग्रुप के एफर्ट्स। जितने भी सब लोग आपस में ऑर्गेनाइजेशन में अलग-अलग काम कर रहे हैं उनको आपस में जोड़ता है। उनका जो है इंटरेस्ट है, कॉमन जो गोल है, ऑब्जेक्ट है, वो एक होना चाहिए। क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल होता है, वो जो गोल है उसको अचीव करने के लिए जितने भी अलग-अलग लोग काम कर रहे हैं उन सब का जो है कॉमन फोकस होना चाहिए ऑर्गेनाइजेशनल का गोल या ऑब्जेक्ट अचीव करना। तो कोऑर्डिनेशन हेल्प करता है किसमें, ग्रुप एफर्ट्स में। जितने भी सब अपने अलग-अलग डिपार्टमेंट में अलग-अलग लेवल पे मैनेजर्स काम कर रहे हैं, वर्कर्स काम कर रहे हैं, सब लोग आपस में मिलकर काम करें, उनका जो एफर्ट्स है एक ही जगह लगना चाहिए, यानी कि कॉमन गोल होना चाहिए, उन सभी का एक ही गोल होना चाहिए कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन का गोल अचीव करना।
तो सेकंड पॉइंट देख लेते हैं यहाँ पे। कोऑर्डिनेशन इंश्योर्स करता है unity of actions by acting as a binding force between departments. वही सब बातें हैं घूम फिर के कि कोऑर्डिनेशन इंश्योर्स करता है कि यूनिटी ऑफ एक्शंस, एक्शन में क्या आना चाहिए, यूनिटी आनी चाहिए, जो हम काम कर रहे हैं उसमें एकता होनी चाहिए आपस में, ठीक है, उसी को बोलते हैं कोऑर्डिनेशंस। हम कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होती है अगर बिना यूनिटी के काम करती है तो वो ज़्यादा सक्सेस नहीं हो पाएगी, ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर पाएगी। तो ज़्यादा दिन तक सर्वाइव करने के लिए उसको चाहिए कि वो आपस में जो काम कर रहे हैं वो एकता के साथ कर रहे हैं, यूनिटी के साथ कर रहे हैं, एक दूसरे को कोऑपरेट करते रहें, ठीक है। अलग अलग डिपार्टमेंट्स में अलग अलग लोग काम कर रहे हैं, सब डिपार्टमेंट्स में सब लोग आपस में एक दूसरे को कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। थर्ड पॉइंट देख लेते हैं यहाँ पे, coordination is a continuous process. अब देखिए जो मैनेजमेंट में हम लोगों ने पढ़ा था कि मैनेजमेंट क्या होता है, एक कंटिन्यूस प्रोसेस होता है जो कभी ख़त्म नहीं होता, चलता रहता है। पहले आप प्लानिंग करेंगे, फिर ऑर्गेनाइजिंग करेंगे, फिर उसके बाद स्टाफिंग करेंगे, डायरेक्टिंग करेंगे, उसके बाद कंट्रोलिंग करेंगे। तो ये फाइव फंक्शंस हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं मैनेजमेंट के। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो आप देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में भी है और प्लेलिस्ट में भी हमने डाल दी है, तो वहाँ से आप देख लीजिएगा मैनेजमेंट के ये फाइव फंक्शंस। उसके बाद ये कोऑर्डिनेशन वाला टॉपिक हम आज आपको पढ़ा रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं। तो कोऑर्डिनेशन भी सेम वैसे ही होता है जैसा मैनेजमेंट होता है। कोऑर्डिनेशन क्या होता है, कंटिन्यूस प्रोसेस है, मीन्स जो लगातार चलता रहता है जब तक हमारी ऑर्गेनाइजेशन है उसमें मैनेजमेंट जब तक चलता रहता है जैसे वैसे ही हमारा कोऑर्डिनेशन भी का प्रोसेस भी है वो चलता रहता है। It's a never ending process, it is continuous process as it start as the planning stage and continues till controlling. तो लास्ट में हमने क्या पढ़ा था, फर्स्ट फंक्शन पढ़ा था हमने मैनेजमेंट का प्लानिंग, और लास्ट का फंक्शन पढ़ा था हमने controlling. Controlling is the fifth function and planning is the first function of the management. तो कोऑर्डिनेशन जब हम प्लानिंग करते हैं तब से स्टार्ट हो जाता है और कंटिन्यू चलता रहता है हमारा कंट्रोलिंग तक। उसके बाद कंट्रोलिंग के बाद फिर से वही साइकिल घूम जाती है, यानी कि फिर प्लानिंग, फिर ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, फिर कंट्रोलिंग, फिर प्लानिंग, इस तरीके से साइकिल चलती रहती है हमारी जब तक हमारा ऑर्गेनाइजेशन का गोल जो है वो अचीव नहीं होता है। तो कोऑर्डिनेशन भी तब तक चलता रहता है मैनेजमेंट की तरह, like a management it is a also a continuous process. अब हम फोर्थ वाला पॉइंट पे आ जाते हैं। फोर्थ वाला पॉइंट क्या कह रहा है, coordination is a pervasive function. Coordination क्या है, परवेसिव फंक्शन है। हम ऑलरेडी मैनेजमेंट में भी पढ़ चुके हैं। परवेसिव का मतलब क्या होता है, परवेसिव का मतलब होता है यूनिवर्सल, यानी कि कोऑर्डिनेशन जो है हर जगह मौजूद है। As it required at all the levels of management and in all the departments. कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होती है उसमें अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं, सारे डिपार्टमेंट में कोऑर्डिनेशन मौजूद होता है। और सारे जो लेवल्स हमने पढ़े थे, कितने लेवल पढ़े थे, थ्री लेवल पढ़े थे, टॉप लेवल, मिडिल लेवल और लोअर लेवल या सुपरवाइजरी लेवल या फिर ऑपरेशनल लेवल भी बोलते हैं। उसकी भी वीडियो है, अगर आपने नहीं देखी हो तो देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में।
और तो वैसे ही जो है कोऑर्डिनेशन भी क्या है, जितने भी लेवल्स होते हैं सब में होता है। यानी कि जो टॉप मैनेजर होता है वो कोऑर्डिनेट करता है किसको, अपने मिडिल लेवल को मिडिल लेवल करता है, अपने लोअर लेवल को लोअर लेवल भी मिडिल लेवल को, मिडिल लेवल भी टॉप लेवल, आपस में सभी लोग सारे लेवल्स आपस में एक दूसरे को हेल्प करते हैं, सपोर्ट करते हैं, कोऑपरेट करते हैं। और वैसे ही और हर ऑर्गेनाइजेशन में अलग अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, तो अलग अलग डिपार्टमेंट जैसे सेल डिपार्टमेंट हुआ, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट हुआ, advertising department, marketing department, production department, ये सारे डिपार्टमेंट्स भी आपस में एक दूसरे को हेल्प करते हैं, सपोर्ट करते हैं, यूनिटी के साथ काम करते हैं, टीम वर्क के साथ काम करते हैं, कोऑपरेट करते हैं, एक दूसरे को कोऑर्डिनेट करते हैं। तो यही होता है कि कोऑर्डिनेशन इज़ अ परवेसिव है, यूनिवर्सल है, मीन्स हर जगह आपको मिलेगा। ऑर्गेनाइजेशन में, फर्म में, कंपनी में, स्कूल में, घर में, जहाँ भी आप मैनेजमेंट कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको हर जगह कोऑर्डिनेशन मिलेगा। इज़ परवेसिव है, यूनिवर्सल है। अब पढ़ लेते हैं फिफ्थ वाला पॉइंट। देखिए यहाँ पे फिफ्थ वाला पॉइंट क्या कह रहा है, coordination is the responsibility of all the manager at the top, middle and lower level. Simple है। कोऑर्डिनेशन क्या है, रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है सारे अपने मैनेजर्स की। मैनेजर्स कौन कौन से हमने पढ़े थे, top level, middle level, lower levels managers, उनके अलग अलग फंक्शंस हमने पढ़े थे, समझा था। अलग अलग टॉप लेवल में कौन कौन से मैनेजर्स आते हैं, मिडिल लेवल में कौन कौन से आते हैं, लोअर लेवल में कौन कौन से आते हैं। तो कोऑर्डिनेशन क्या है, जिम्मेदारी होती है सारे मैनेजर की। ऐसा नहीं है कि सिर्फ टॉप लेवल वाले की ही जिम्मेदारी है, सबको वो आपस में अच्छे से बात करे, सपोर्ट करे। मिडिल लेवल की भी जिम्मेदारी है, लोअर लेवल की भी उतनी जिम्मेदारी है, डिपार्टमेंट में हर एक इंसान की उतनी ही जिम्मेदारी है। अगर हर एक इंसान आपस में कोऑपरेट करेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेगा, यूनिटी के साथ रखेगा, तभी ऑर्गेनाइजेशन सक्सेस हो सकती है। ऐसा नहीं है सिर्फ एक ही इंसान ही कोऑपरेट करे, कोऑर्डिनेट करे। कोऑर्डिनेट का मतलब होता है सभी लोग आपस में एक दूसरे से कोऑपरेट करें, कोऑर्डिनेट करें, ठीक है। ये नहीं है कि सिर्फ एक ही इंसान करे। जैसे मैनेजमेंट क्या है, मैनेजमेंट क्या है, ग्रुप एक्टिविटी होती है। मैनेजमेंट ये नहीं होता है कि सिर्फ इंडिविजुअल्स एक इंसान ही मैनेज करेगा और दूसरा ना करे तो ऑर्गेनाइजेशन अच्छे से चल सकती है, ऐसा नहीं है, है ना। लेकिन तो कोऑर्डिनेशन भी वैसे ही है। कोऑर्डिनेशन में भी क्या होता है, हर एक की जिम्मेदारी होती है, सभी लोग अपने अपने लेवल पर उतना उतना देंगे, उतना उतना सपोर्ट करेंगे, तभी काम हो सकता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही इंसान कोऑपरेट कर रहा है और सब नहीं कर रहे हैं बाकी के, तो हम कह सकते हैं वहाँ फिर क्या है, कोऑर्डिनेशन नहीं है। तो यहाँ पे हमने समझा था नेचर, फीचर या characteristics of coordination. Next video में हम समझेंगे नीड्स या इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन। अगर आपने अभी तक नोट नहीं किया है तो साथ साथ में नोट भी करते जाइए, नोट्स भी बनते रहेंगे आपके और आप समझते भी रहेंगे अच्छे तरीके से। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको आने वाले हमारे वीडियोस मिलते रहेंगे, उसकी नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में needs and importance of coordination के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching my channel power of knowledge. Bye.